हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahppuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये 18 Apr से लेकर 24 Apr तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रिडिक्शंस हैं। और अगर आप personal tarot astro session book कराना चाहते हैं तो मुझे व्हाट्सएप कॉल या फिर व्हाट्सएप मैसेज करेंगे तो बेहतर रहेगा, क्योंकि देखिए नॉर्मल कॉल हो सकता है मिस हो जाए, लेकिन व्हाट्सएप पे आपको जवाब ज़रूर मिलेगा। और मेरी कॉन्टैक्ट डिटेल्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे मिल जाएंगी, इस वीडियो के एंड में भी मिल जाएंगी। इसी के साथ साथ अगर आप डेली टैरो रीडिंग में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं। Sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियां होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन के हिसाब से इस रीडिंग को देखें। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। तो चलिए लियोज, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं strength and partnerships and alliances. और देखिए ये दोनों कार्ड्स एक दो चीज़ें कहते हैं। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि किसी के साथ मिलके, किसी के साथ पार्टनरशिप में आप स्पेसिफिकली अपने प्रोफेशनल फ्रंट में कोई काम करना चाह रहे हैं और उसी से ही रिलेटेड कुछ चैलेंजेस, कुछ इश्यूज रह रहे हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कि इन जनरल ही कुछ इश्यूज, कुछ चैलेंजेस हैं जहाँ पे किसी लव्ड वन, किसी कोवर्कर, किसी कुलीग की तरफ से एक कोऑपरेटिव, एक सपोर्टिव एनर्जीज हैं। देखिए ये जनरल रीडिंग है, सबके लिए थोड़ा थोड़ा डिफर करेगा, लेकिन जो भी हो यहाँ पे स्ट्रेंथ का कार्ड कहता है कि आप हर चीज़ को बहुत ही स्ट्रांगली, बहुत ही बोल्डली डील कर रहे हैं। आप किसी भी चीज़ से घबरा नहीं रहे हैं, आप बहुत सब्र, बहुत पेशेंस रख रहे हैं, बहुत ही अगेन मैं कहूँगी कंपैशनेटली हर चीज़ को डील करते हुए दिख रहे हैं। और जब भी लियोज हम ऐसी एनर्जीज़ में होते हैं तो जो भी इश्यूज़ एक्सटर्नली होते हैं उनको बहुत ही ईजिली हम ओवरकम करते हैं और अपने गोल, अपने मकसद को अचीव करने से फिर हमें कोई चीज़ नहीं रोक पाती है। और कुछ ऐसा ही आप लोगों के लिए भी रहता हुआ दिख रहा है। देखिए स्ट्रेंथ के कार्ड को अगर हम लिटरली भी देखें तो बहुत ज़बरदस्त एक पावर की बात करता है और ये पावर ही इस वीक आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहती हुई दिख रही है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं king of swords and fulfilment of wishes.
तो देखिए, कोई विश, कोई डिज़ायर आपकी इस वीक या तो पूरी हो रही है या फिर आप करना चाह रहे हैं, या फिर आपको लग रहा है कि भाई अब ये विश, ये डिज़ायर आपकी पूरी हो जाएगी। क्योंकि ये जनरल रीडिंग है तो ये विश, ये डिज़ायर सबके लिए डिफ़र कर सकती है। कुछ के लिए लव रिलेशनशिप से रिलेटेड हो सकता है, कुछ लोगों के लिए टैंजिबल मटेरियलिस्टिक चीज़ों से रिलेटेड हो सकता है, कुछ लोगों के लिए जगह से रिलेटेड हो सकता है। अगेन मैं कहूँगी सबके लिए थोड़ा थोड़ा डिफ़र करेगा, लेकिन देखिए सरफेस लेवल के लिए किंग ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है कि इसी से ही रिलेटेड या फिर अदरवाइज भी बहुत ही लॉजिकली, बहुत ही माइंड से आप हर चीज़ से डील करना चाह रहे हैं या कर रहे हैं। आप किसी भी चीज़ के लिए इमोशनल नहीं होना चाह रहे हैं, एक अटैचमेंट नहीं रखना चाह रहे हैं। फिर से देखिए बहुत ही डिटैच तरीके से हर चीज़ को डील कर रहे हैं, एक प्लान बनाते हुए दिख रहे हैं, एक स्ट्रैटेजी बनाते हुए दिख रहे हैं, एक क्लैरिटी लाते हुए दिख रहे हैं और इसी क्लैरिटी के साथ अगेन हर चीज़ को डील भी आप कर रहे हैं। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए शेयर the love का कार्ड है और ये कार्ड बहुत ही क्लियरली कहता है कि इस वीक आप अपने लव्ड वंस के साथ कनेक्ट करें। जो भी लोग you know आपकी लाइफ में हैं जिनके लिए आप बहुत लव फील करते हैं या फिर आपको लगता है कि उनके मन में आपके लिए बहुत लव है, उनके साथ ज़्यादा आप टाइम स्पेंड करें, उनके साथ आप ज़्यादा इंटरैक्ट करें और कहीं देखिए आप माइंड से कम और हार्ट से ज़्यादा काम लें। क्योंकि देखिए पर्सनल फ्रंट के लिए यहाँ पे किंग ऑफ सोर्ड्स का कार्ड बहुत एक लॉजिकली चीज़ों को डील करने की बात करता है, बहुत माइंड से चलने की बात करता है। और देखिए मैंने हमेशा कहा है लियोज कि हार्ट और माइंड का बैलेंस ही आइडियल सिचुएशन होती है। जब भी भी ये बैलेंस बिगड़ता है तो हम परेशान होते हैं। तो थोड़ा सा ख्याल रखें कि इस वीक इन जनरल या फिर स्पेसिफिकली आपके पर्सनल फ्रंट में हार्ट और माइंड का बैलेंस ना बिगड़े। एंड Astrology से आप लोगों के लिए जुपिटर का कार्ड है और इसके हिसाब से येलो कलर इस वीक आप लोगों के लिए लकी रह सकता है एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। तो ये था लियोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।